उन्ने सगस्पु रक्षा बंधन का पावित पेवार हा रहा है जिस दिन अगर भाई को राशी अनुसार राकी बाली जाए तो उस रोशेष्ट मन रहा है आईए जो तिस से यानते हैं किस रन की राक्षी बनना शुब होता है रक्षा बंधन बहन भाई के बीच के प्रेम का एक हटूट बंधन है जिसमें बहन अपने भाई को रक्षा के हिसाब से रक्षा सुत्र बांधती है रक्षा सुत्र तो बांधते ही है लेकिन इसमें यदि राशी की अनुसार बहन अपने भाई को भाई की राशी की अनुसार स्प्रक्रशा सूत्र बांधे तो वो सर्वत्तम हो जाता है रक्षा अप्र थो बांधेंगे ही देखिन कलर जो यह जो रंण है भाई के राची के अनुसाहर जिसमें बेहन के जो भआव Candice करेंगे ही ते अहीं साथ ही ग्रह संबंधित जो कलर है जो रंग है वो भी भाई के लिए शुबता प्रदान करने वाले हैं इसमें जो मेसराशी वाले जातक हैं जो भाई हैं उनको मेसराशी वाले भाईयों को लाल रंग की राखी बांधना स्रेष्ट रहता है मेसराशी वालों को मंगल ग्रह प्रभावित करता है इसलिए लाल रंग की राखी बांधना स्रेष्ट है व्रशब राशी वालों को नीले रंग की राखी बांधना सर्वत्तम माना जाता है मिथुन राशी वालों को हरे रंग की राखी बांधना बहुत शुबता है क्योंकि मिथुन राशी वालों को बुद्ध ग्रह प्रभावित करता है करक रासी वालों को सफेद रंग की राखी चंद्र से संबंदिज जो होती है वह बांधना बहुत स्रेश्ट है तथा सिह रासी वालों को पीले रंग की राखी बांधना सर्वत्तम माना जाता है कन्या रासी वालों को गहरे हरे रंग की राखी बांधना सर्वत्तम है तथा तुला रासी वालों को गुलाबी रंग की राखी शुक्र ग्रह जिसका प्रभावित होता है गुलाबी रंग की राखी बांधना सर्वतम माना जाता है रश्चिक रासी वाले भाईयों की कलाई पर महरून रंग की राखी शुबता प्रदान करने वाली है तथा धनू रासी वाले जो जातक है जो भाई है उनकी कलाई पर हलके पीले रंग की राखी शुबता प्रभुता एश्वरी को प्रदान करने वाली रहेगी तथा मकर राशी वाले जातकों पर जो भाई हैं उनकी कलाई पर नीले रंग की जो राखी है वो बहुत शुब और लाबकारी रहेगी कुम्ब राशी वाले जो भाई हैं उनकी कलाई पर भी गहरे हरे रंग की राखी जो है बहुत शुबकारी रहेगी तथा मीन राशी वाले जो भाई हैं, उनकी कलाई पर पीले रंग की, हल्दी पीला रंग जो होता है, उस कलर की, उस रंग की राथी शुबता परवान करने वाली रहेगी, इस प्रकार से भाईयों को उनकी राशी के अनुसार यदि राथी बांधे, तो उनका जीवन और मंग कल्वाय होगा जैस्रीकृष्णा